हेलो दोस्तों, I welcome you all on AEC plus digital platform of advance engineering classes. तो सोल सीरीज में आप सभी लोगों का स्वागत है। स्पेशली डिजाइन की गई सीरीज है फॉर SSC je mains 2023 के लिए। तो हम लोग पढ़ रहे हैं थर्मोडायनेमिक्स और ये थर्मोडायनेमिक्स का लेक्चर नंबर सिक्स है। इससे पहले वाला जो सेशन था लेक्चर नंबर फिफ्थ, अभी तक हम हंड्रेड क्वेश्चन देख चुके हैं। काफ़ी अच्छी क्वालिटी के क्वेश्चन हम यहाँ पर कवर कर रहे हैं और ये वाला जो सेशन है इसमें भी हम काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस देखेंगे थर्मोडायनेमिक्स से रिलेटेड। टोटल 20 क्वेश्चंस हम यहाँ पर इस सेशन के अंदर देखने वाले हैं। और इसी तरह से अगर आपको सभी सब्जेक्ट के प्रैक्टिस सेशन की जरूरत है आपकी प्रिपरेशन को इफेक्टिव बनाने के लिए, और साथ में अगर आपके सब्जेक्ट को आप कम समय में रिवाइज करना चाहते हो, साथ में टेस्ट सीरीज भी, तो इसके लिए जो हमारी एप्लीकेशन है AEC Plus, इस एप्लीकेशन पर बैच अवेलेबल है, प्रैक्टिस प्लस रिविजन बैच। ये ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर से। इस बैच के अंदर आपको टू हंड्रेड प्लस आवर्स के लेक्चर्स मॉड्यूल मिलेंगे, जिससे आप आपके हर सब्जेक्ट को काफ़ी कम समय में रिवाइज कर सकते हो। और इसके अलावा यहाँ पर three thousand plus practice questions के प्रैक्टिस क्वेश्चंस के सेशंस आपको देखने को मिलेंगे सब्जेक्ट वाइज, जिसमें काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चन, गेट ईएस लेवल के क्वेश्चंस यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। और साथ में इस बैच के अंदर आपको टेस्ट सीरीज भी मिलेंगे, जिसमें हंड्रेड प्लस टेस्ट रहेंगे और सभी सेशंस की यहाँ पर पीडीएफ भी अवेलेबल है, जिससे आपको आपके नोट्स बनाने की कोई जरूरत नहीं रहेगी। तो अगर आप अभी इनरोल नहीं हुए हैं, अगर आप चाहते हो प्रिपरेशन को इफेक्टिव बनाना, तो आप डेफिनेटली जल्दी से जल्दी इस बैच के अंदर इनरोल करें। चलिए तो सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। तो जैसा मैंने आपको बताया कि ये लेक्चर नंबर सिक्स है, इट्स लेक्चर नंबर सिक्स। इससे पहले पांच सेशन हो चुके हैं। देखते हैं लेक्चर नंबर सिक्स का पहला क्वेश्चन क्या है। टोटल हंड्रेड क्वेश्चन हम पहले भी कर चु, पहले कर चुके हैं पिछले पांच सेशन में, और ये one zero one, question number one zero one, देखिए क्या है question. An ideal gas undergoes an isothermal expansion. देखिए क्या बोल रहा है, आइडियल गैस है और आइसोथर्मल एक्सपांशन हो रहा है, कहां से कहां तक, R to S, state R to S. यहां पर पीवी डायग्राम भी हमको दिया गया है। देखिए एक्सपांशन हो रहा है, कैसे हमें पता चल रहा है कि यहाँ पर वॉल्यूम जो है वो बढ़ रहा है, प्रेशर क्या होगा, कम होगा। Okay, in a turbine as shown in the diagram given below. ये टरबाइन का एक्सपांशन हमें यहां पर दे रखा है। क्या बोला है, the area of shaded region is hundred sorry one thousand newton metre. ये जो शेडेड रीजन है, शेडेड रीजन मतलब यहाँ पर ये जो एरिया हमें दिया हुआ है, ये बोला गया है कि ये जो एरिया है it will be thousand newton metre है। The amount of turbine work done during process. अब देखिए एक्सपांशन हो रहा है तो वर्क होगा, और वर्क हो रहा है तो हमसे पूछा गया है कि इस एक्सपांशन के द्वारा एक्सपांशन के दौरान टरबाइन कितना वर्क करेगी, ये हमें यहां पर कैलकुलेट करना है। तो नो डाउट अगर ऐसे क्वेश्चन अगर पूछे जाते हैं तो आपको सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि टरबाइन के लिए वर्क कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो टरबाइन एक ओपन फ्लो सिस्टम होता है, तो यहां पर आपको पता होना चाहिए कि टरबाइन से वर्क कैलकुलेट करने के लिए जो रिलेशन हम यूज करते हैं वह रिलेशन क्या होता है, integration of VDP. Okay, अगर हमें प्रोसेस पता है तो उस प्रोसेस को हम प्रोजेक्ट करते हैं कहां पर, प्रेशर एक्सिस पर। ये बात ध्यान रखें, उस प्रोसेस को हम प्रोजेक्ट करते हैं कहां पर, प्रेशर एक्सिस पर, और जो हमें एरिया मिलता है वही एरिया आ जाता है आपका इंटीग्रेशन ऑफ वीडीपी। तो अल्टीमेटली अगर हमें यहाँ पर टरबाइन का वर्क निकालना है तो जो वर्क होगा वो क्या होगा, ये प्रोसेस है, इसको हम प्रोजेक्ट करेंगे कहां पर, प्रेशर एक्सिस पर। बिल्कुल गलती मत करिएगा, वॉल्यूम एक्सिस पर आपको प्रोजेक्ट नहीं करना है, इसको प्रोजेक्ट करेंगे हम कहां पर, प्रेशर एक्सिस पर। मतलब ये वाला एरिया और साथ में ये वाला एरिया, इन दोनों को हम जोड़ेंगे तो हमें मिलेगा टरबाइन से मिलने वाला वर्क। तो ये वाला जो एरिया है ऑलरेडी हमें दिया हुआ है थाउजेंड न्यूटन मीटर। ध्यान रखें न्यूटन मीटर जो है ये एनर्जी की यूनिट होती है और यही जूल होता है। ओके, और ये वाला एरिया हमें निकालना है तो ये एरिया हम आसानी से निकाल सकते हैं क्योंकि यहाँ पर ये वॉल्यूम एक्सिस पर वॉल्यूम हमें दिया हुआ है, प्रेशर एक्सिस पर प्रेशर दिया हुआ है। प्रेशर की यूनिट आप ध्यान रखिए, प्रेशर जो आपको दिया हुआ है बार में दिया हुआ है। तो ये एरिया कितना आ जाएगा, area of this rectangle will be, देखिए मैं सीधा सीधा लिख रहा हूं, ये रेक्टेंगल है तो इसका एरिया क्या होगा, लेंथ इंटू हाइट। लेंथ कितना है point one, point one into height कितना है टू माइनस वन, वन, वन क्या है बार है, तो ये टू माइनस वन हम लिखेंगे। और बार को अगर हमें पास्कल में कन्वर्ट करना है तो टेन की पावर फाइव से आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, टेन की पावर फाइव से हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो ये एरिया कितना आ गया, देखिए यहां पर two minus one one, one into point one, point one, point one into ten की पावर फाइव कितना हो जाएगा, टेन की पावर फाइव फोर। तो ये एरिया, ये एरिया कितना आ गया, टेन की पावर फोर, टेन की पावर फोर, ये भी क्या बनेगा न्यूटन मीटर, ये भी न्यूटन मीटर और ये भी न्यूटन मीटर। तो टेन की पावर फोर, इसका मतलब क्या हुआ ten thousand, ten thousand plus one thousand हम करेंगे तो ये बन जाएगा इलेवन थाउजेंड न्यूटन मीटर। ऐसा कोई ऑप्शन है क्या, eleven thousand newton metre? Yes, option C will be the correct answer. Eleven thousand newton metre क्या मिलेगा हमें, वर्क मिलेगा जब एक्सपांशन होगा टरबाइन के अंदर। तो बिल्कुल आसान क्वेश्चन था। गलती क्या हो सकती है यहां पर, अगर ये वाला एरिया आपने ले लिया तो यहां पर मिस्टेक हो सकती है। वैसे अभी तो अगर हम यहां पर देखें तो यहां पर भी ये वन बनेगा, ये भी पॉइंट वन बनेगा। अगर ये वाला एरिया भी ले लोगे तो क्वेश्चन ऐसा पूछा गया है कि उसमें आंसर तो आपका यही आएगा वैसे, बट सही तरीका जो है कैलकुलेट करने का वो मैंने आपको बता दिया। इसका सॉल्यूशन भी यहाँ पर दिया हुआ है, करेक्ट आंसर पहले देख लेते हैं। Option C will be the correct answer. Solution भी यहाँ पर दिया हुआ है, माइनस वीडीपी से आप निकाल लेंगे और वो एरिया ही निकलता है अल्टीमेटली, तो आंसर जो आएगा आपका इलेवन थाउजेंड न्यूटन मीटर हो जाएगा। चलिए now move to the next question, question number one zero two क्या बोल रहा है, an insulated box containing point five KG of gas. देखिए हमारे पास एक बॉक्स है, देखिए ऐसे क्वेश्चन अगर आपको बनाना है तो आप जैसे ही क्वेश्चन को पढ़ते हो उसके अकॉर्डिंग आप डायग्राम बनाना चालू करते हैं। जब भी ऐसे क्वेश्चन आप देखते हो इंसुलेटेड बॉक्स है जिसके अंदर क्या है पॉइंट फाइव के जी गैस है, पॉइंट फाइव के जी गैस है, ओके, और इसका स्पेसिफिक हीट हमें दे रखा है, कितना दे रखा है, पॉइंट नाइन एट हमें दे रखा है kilo joule per KG kelvin. Falls from a balloon four kilometre above the earth surface. ये जो है ये किसके अंदर है, एक बलून के अंदर है, और ये इसको गिराया जा रहा है कहां से, चार किलोमीटर ऊपर से। तो ये हाइट हमें दे रखी है, ये हाइट हमें दे रखी है, it will be four kilometre, चार किलोमीटर ऊपर से इसको गिराया जा रहा है। ओके, क्या बोला, the temperature rise of the gas when the box hit the ground. जब ये बॉक्स ग्राउंड से टकराएगा तो टेम्परेचर बढ़ जाएगा। पहले ही बोल दिया है कि टेम्परेचर राइज बढ़ेगा, डेफिनेटली बढ़ेगा। इसके पास अभी फिलहाल एनर्जी है, कौन सी एनर्जी है, पोटेंशियल एनर्जी। यही एनर्जी आपकी कन्वर्ट हो जाएगी थर्मल एनर्जी में जब ये ग्राउंड से टकराएगा। तो हमें वो टेम्परेचर राइज कैलकुलेट करना है। अब देखिए यहाँ पर आइडियल गैस है, तो इसका, इसके पास जो एनर्जी आएगी वो कौन सी एनर्जी आएगी, ये जो पोटेंशियल एनर्जी। तो पोटेंशियल एनर्जी आपकी कन्वर्ट होगी इसके अंदर किसमें, हीट एनर्जी में। तो ये हीट एनर्जी जो होती है क्या होती है, हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं M C delta T, M C delta T is equal to, अब ये मास एक पर्टिकुलर मास है, इसकी स्पेसिफिक हीट भी हमें दे रखी है, एक हाइट पर है फोर किलोमीटर, तो इसके पास जो एनर्जी होगी पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी, एम जी एच। तो एम जी एच, तो मास से तो मास कैंसिल आउट हो जाएगा। सी हमें यहाँ पर दे रखा है, सी की वैल्यू कितना है point nine eight. Change in temperature हमें निकालना है, delta T is equal to G, G कितना लेंगे हम, टेन भी ले सकते हो या नाइन पॉइंट एट वन ले लीजिए पहले तो अभी नाइन पॉइंट एट वन, क्योंकि यहाँ पर पॉइंट नाइन एट दे रखा है, तो पॉइंट नाइन पॉइंट एट वन की जगह आप nine eight nine point eight zero ले लीजिए ताकि ये आसानी से कैलकुलेट हो जाए। और एच हाइट कितनी, फोर किलोमीटर, किलोमीटर को आप मीटर में कन्वर्ट करना ना भूले, टेन की पावर थ्री से हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर चेंज इन टेम्परेचर कितना हमें देखने को मिलेगा। अच्छा एक और चीज ध्यान रखें, यहाँ पर ये जो है ये किसमें, किलो जूल में, किलो जूल में, तो यहाँ पर आपको इसको डिवाइड करना पड़ेगा या फिर यहाँ पर आप मल्टीप्लाई कर लीजिए टेन की पावर थ्री से। तो टेन की पावर थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन की पावर थ्री और यहाँ पर टेन की पावर थ्री ये क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये बन जाएगा four into nine point eight zero divided by point nine eight. तो I think it will be forty. Change in temperature कितना हो जाएगा, फोर्टी केल्विन। अच्छा, चेंज इन टेम्परेचर जो होगा फोर्टी केल्विन होगा या फोर्टी डिग्री सेल्सियस होगा, तो केल्विन में डिफरेंस देखें या डिग्री सेल्सियस में डिफरेंस देखें, दोनों में बात बराबर है। तो ऑप्शन सारे केल्विन में दिए हैं तो हम केल्विन में ही आंसर मार्क करेंगे। Forty kelvin will be the correct answer. I hope ये समझ में आ गया होगा, सिंपल क्वेश्चन था, सॉल्यूशन भी यहाँ पर दिया हुआ है। वही M C V D T को आपको इक्वेट करना है किससे, एम जी एस से।
Now move to the next question 103। Which one of the following is a steady flow energy equation for boiler? तो बॉयलर भी एक ओपन फ्लो डिवाइस होता है, ये आपको पता होना चाहिए। जितना मास इसके अंदर इंटर करेगा उतना ही मास इससे बाहर निकलेगा। तो इसके लिए जो स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन हम लिखते हैं, तो इनमें से कौन सी steady flow energy equation correct होगी बॉयलर के लिए? तो स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन आप लोगों को पता होगा, स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन क्या होती है? It will be enthalpy at 1, साथ में kinetic energy plus potential energy, अगर कोई हीट ट्रांसफर हो रहा है, और इज इक्वल टू हम क्या लिखते हैं, S two plus C two का square by two plus G Z two plus work. तो अब बॉयलर है तो जो फ्लूइड की इनलेट पर वेलोसिटी होगी वही एग्जिट पर वेलोसिटी होगी, ये दोनों टर्म कैंसिल आउट हो जाएगी। यहां पर जी नहीं आएगा, ध्यान रखें। ओके, ये दोनों कैंसिल आउट। पोटेंशियल एनर्जी में कोई चेंज नहीं होगा, कोई वर्क इंटरेक्शन नहीं होता है बॉयलर से। और तो यहां पर जो हीट सप्लाई होती है बॉयलर में वो कितनी होगी, H two minus H one. तो ये इक्वेशन बन जाएगी बॉयलर के लिए। तो आप ध्यान रखें कि बॉयलर के लिए स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन, मतलब अगर ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जाता है, बॉयलर तो एक काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है पावर प्लांट का, तो ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बॉयलर के अंदर कितना हीट सप्लाई होगा। तो ये जो H1 जो है ये क्या है, जो वाटर इंटर कर रहा है, फीड वाटर की एंथैल्पी होगी, और जो H2 होगा ये क्या होगा, जो स्टीम बाहर निकल रही, आइदर इट इज सेचुरेटेड या सुपर हीटेड, जो भी स्टीम होगी उसकी जो एंथैल्पी होगी, इन दोनों का डिफरेंस जो रहेगा यही हीट एडिशन कहलाएगा बॉयलर के अंदर। और बॉयलर के अंदर जो हीट एडिशन प्रोसेस होती है, ध्यान रखें कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस होती है, जो कि अभी SSC JE में भी ये प्री में क्वेश्चन पूछा गया था। बॉयलर के अंदर जो हीट एडिशन प्रोसेस होती है वो कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस होती है, ध्यान रखें। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा, option B will be the correct answer. चलिए now move to the next question, question number 104। क्या बोल रहा है 104, change in internal energy in a reversible process occurring in a closed system is equal to heat transfer if the process occurs at constant. देखिए क्या बोला, चेंज इन इंटरनल एनर्जी मतलब डेल यू किसके बराबर है, in a reversible process occurring in a closed system is equal to heat transfer, जो हीट ट्रांसफर हो रहा है उसके बराबर, डेल क्यू के बराबर। तो change in internal energy del Q के बराबर हीट ट्रांसफर के बराबर कब होगा, जब वर्क इंटरेक्शन क्या होगा, जीरो होगा। अगर हम लिखते हैं first law of thermodynamics del Q is equal to D U plus del W, तो अगर वर्क इंटरेक्शन अगर जीरो होगा तो ये चेंज इन इंटरनल एनर्जी जो है ये हीट ट्रांसफर के बराबर हो जाएगा। जो हीट हम ट्रांसफर करेंगे वही सारी कन्वर्ट हो जाएगी किसमें, इंटरनल एनर्जी में क्लोज सिस्टम के लिए। और क्लोज सिस्टम के लिए वर्क कब जीरो होता है? रिवर्सिबल प्रोसेस क्लोज सिस्टम। तो जब रिवर्सिबल प्रोसेस क्लोज सिस्टम का जो वर्क होता है ये क्या होता है? पीडीवी। और क्लोज सिस्टम है तो ये वर्क जीरो कब होगा? ये वर्क जीरो होगा जब वॉल्यूम क्या रहेगा? कांस्टेंट रहेगा। और वॉल्यूम अगर कांस्टेंट है तो उस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे? आइसोकोरिक प्रोसेस बोलेंगे, कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस बोलेंगे। कांस्टेंट वॉल्यूम है, हम इसको इस तरह से समझ सकते हैं। सपोज हमारे पास एक सिस्टम है, वॉल्यूम कांस्टेंट है, यहां पर इसके अंदर सपोज एयर है, तो यहां पर हम इसको जो हीट सप्लाई करेंगे इससे क्या होगा, इसकी इंटरनल एनर्जी बढ़ेगी, क्योंकि कोई वर्क इंटरेक्शन नहीं होगा, क्योंकि यहां पर वॉल्यूम जो है वो क्या है, कांस्टेंट है। तो यही पूछा है। तो ऐसी प्रोसेस को हम क्या कहेंगे? डेफिनेटली कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस पर ये चीज हमें देखने को मिलेगी। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? Option C will be the correct answer. चलिए now move to the next question, question number 105। क्या बोल रहा है? A close system undergoes a process 1 2 for which the value of Q12 and W12 are plus 20 kilojoule and plus 50 kilojoule. तो 1 से 2 जो प्रोसेस हो रही है इसमें हमें दे रखा है क्या, W1 से 2 वर्क इंटरेक्शन हमें दे रखा है कितना, प्लस 20 किलो जूल। अच्छा ये 50 दे रखा है तो इसको मैं W की जगह Q बना लेता हूं। हीट इंटरेक्शन दे रखा है 1 से 2 में कितना, प्लस 20, और वर्क इंटरेक्शन हमें दे रखा है कितना, प्लस 50 किलो जूल। 1 से 2 जो प्रोसेस हो रही है इसकी बात चल। अब क्या बोला है, if the system return to state 1, वापस 1 से 2 जा रहे हैं तो ये चीज आ रही है, वापस हम स्टेट 1 पर आ रहे हैं, स्टेट 1 पर आ रहे हैं, तो इसमें देखिए जो हीट इंटरेक्शन है वो कितना, माइनस टेन, माइनस टेन है, मतलब सेम हीट इंटरेक्शन नहीं, मतलब ये प्रोसेस रिवर्सिबल तो नहीं है, सेम पाथ तो नहीं होगा। तो इसमें जो हीट इंटरेक्शन हो रहा है कितना हो रहा है, ये Q21 जो है it will be minus ten kilo joule, minus ten kilo joule. इसका मतलब यहां से हीट क्या हो रही होगी, बाहर निकल रही होगी। यहां पर क्या हो रहा होगा, यहां पर हीट सप्लाई हो रही है 20, और यहां से हमें क्या मिल रहा है, वर्क मिल रहा है कितना, 50। अब क्या बोला है कि इस प्रोसेस में वर्क इंटरेक्शन कितना होगा। बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। देखिए ये साइकिल है, साइकिल के अंदर जितना हीट इंटरेक्शन होगा उतना ही वर्क इंटरेक्शन होगा। 1 से 2 जा रहे हैं, 2 से 1 वापस आ रहे हैं, तो ये तो साइकिल बन गया ना। साइकिल के लिए मिनिमम दो प्रोसेस की जरूरत होती है। अब सर अगर 2 से 1 वही एग्जैक्टली पाथ होता तो हमें कैसे पता चलेगा? हमें ऐसे पता चलेगा क्योंकि यहां पर जो हीट इंटरेक्शन हो रहा है, यहां पर जो हीट इंटरेक्शन हो रहा है अलग अलग हो रहा है, इसका मतलब वो प्रोसेस सेम नहीं है, अलग अलग प्रोसेस है वो। तो हम क्या लिखेंगे, net heat interaction is equal to net work interaction. तो इसको किस तरह से हम सॉल्व करेंगे, Q one two plus Q two one is equal to W one two plus W two one. तो क्यू वन टू कितना है ट्वेंटी प्लस और क्यू टू वन कितना है minus ten is equal to W one two कितना है पचास। तो यहां से आप निकाल लीजिए डब्ल्यू टू वन, तो डब्ल्यू टू वन कितना आएगा, ये हो जाएगा दस, इधर आएगा तो क्या बन जाएगा माइनस चालीस। तो टू से वन में वर्क इंटरेक्शन कितना होगा minus forty kilo joule, minus forty kilo joule will be the correct answer. दूसरा तरीका भी है इसको सॉल्व करने का, बट I think इससे सिंपल तरीका नहीं हो सकता है। दूसरा तरीका क्या है कि वन से टू में हमें दे रखा है हीट इंटरेक्शन वर्क इंटरेक्शन, तो चेंज इन इंटरनल एनर्जी निकाल लीजिए, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स लगा दीजिए प्रोसेस के लिए। इंटरनल एनर्जी जो होती है क्या होती है, ये पॉइंट फंक्शन होती है, तो टू से वन अगर हम आएंगे तो भी चेंज इन इंटरनल एनर्जी वही रहेगा, केवल साइन चेंज हो जाएगा। तो वो चीज हमें पता चल जाएगी, हीट इंटरेक्शन हमें दिया हुआ है तो वर्क इंटरेक्शन निकल जाएगा। तो ऐसे भी आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो, करेक्ट आंसर आपको पता चल गया, ये यहां पर दिया हुआ है। वो जो सेकंड मेथड में आपको बता रहा था वो यहां पर दी हुई है, बट I think इससे पहले जो मैंने बताया, जो मेथड मैंने बताई वो और भी आसान है। ओके, बट उसको आपको समझना होगा कि वो एक साइकिल बन रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, one zero six, change in enthalpy in a close system is equal to heat transfer if the reversible process take place at constant. अब देखिए यहां पर क्या है, एक और क्वेश्चन ऑलरेडी हम कर चुके हैं, change in internal energy equal to heat transfer हो रहा था, change in internal energy equal to heat transfer हो रहा था। अब यहां पर क्या है, change in enthalpy, change in enthalpy जो है ये किसके बराबर है, हीट ट्रांसफर के बराबर। Change in enthalpy is equal to heat transfer की ये बोला है। अब क्या बोला है, if the reversible process take place at constant. अब वहां पर इंटरनल एनर्जी की बात थी, अब यहां पर एंथैल्पी की बात है। तो ये कब होगा, एंथैल्पी हीट ट्रांसफर के बराबर कब होगा, जब प्रोसेस क्या होगी, उस प्रोसेस में टेम्परेचर कांस्टेंट होगा, इंटरनल एनर्जी कांस्टेंट होगी, प्रेशर कांस्टेंट होगा या एंट्रोपी कांस्टेंट। तो देखिए यहां पर इसको आपको आंसर आपको डायरेक्टली वैसे पता होना चाहिए, प्रेशर अगर कांस्टेंट रहेगा तो हम क्या बोलेंगे कि चेंज इन एंथैल्पी जो होगा वो किसके बराबर रहेगा, हीट ट्रांसफर के बराबर है। कैसे इसको हम कर सकते हैं, देखिए अगर मैं बात करूं यहां पर फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स हम क्या लिखते हैं, del Q is equal to D U plus del W. Okay, del Q is equal to D U plus del W. अब देखिए PV is equal to MRT, PV is equal to MRT, अगर ये प्रोसेस है तो यहां पर हम अगर इसका पार्शियल डिफरेंशिएशन करते हैं, मतलब अगर मैं यहां पर डेल डब्ल्यू की बात करूं तो ये वर्क तो कुछ भी हो सकता है ना, ये वर्क क्या हो सकता है आपका, पीडीवी भी हो सकता है, वीडीपी भी हो सकता है। तो देखिए अगर यहां पर मैं क्लोज सिस्टम बोला है ना, तो क्लोज सिस्टम बोला है तो यहां पर ये जो वर्क होगा ये क्या होगा, पीडीवी होगा। ओके, इसको ऐसे जाइए, यहां पर ये वर्क जो होगा क्या होगा, पीडीवी होगा। ओके, क्लोज सिस्टम है तो ये वर्क क्या होगा, पीडीवी वर्क होगा ना, ये तो हमें पता है। तो यहां पर इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं dQ is equal to dU plus PDV। Okay, और पीडीवी वर्क अगर हम लिख रहे हैं यहां पर तो प्रेशर क्या रखेंगे हम, कांस्टेंट रखेंगे। तो इसको हम डिफरेंशियल फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं, देखिए इसको डिफरेंशियल फॉर्म में मैं ऐसे लिख सकता हूं U प्लस पीवी। अब U प्लस पीवी अगर मैंने इसको लिखा है तो देखिए यहां पर इसको जब आप खोलोगे तो ये क्या बनेगा, dU plus PDV plus VdP, ये बनेगा ना। जबकि इक्वेशन तो हमारी ये थी, आपने अगर इसको इस तरह से लिखा है इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि यहां पर ये वाली टर्म क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, तभी जाके आप इसको इस तरह से लिख सकते हो। बात समझ में आ रही? तो यहां पर ये टर्म जीरो कब होगी, जब प्रेशर क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। प्रेशर कांस्टेंट रहेगा, ये वाली टर्म जीरो, तो ये दोनों टर्म ये एज इट इज वैसा का वैसा आ गई। तो यहां पर U प्लस पीवी जो होता है ये क्या होता है, एंथैल्पी होता है। तो यहां पर dQ is equal to क्या बन जाएगा, dQ is equal to क्या बन जाएगा, dH बन जाएगा। तो ये दो क्वेश्चन आप ध्यान रखें, heat supply is equal to change in internal energy जब प्रोसेस क्या होगी, कांस्टेंट वॉल्यूम होगी। Heat supply is equal to change in enthalpy जब प्रोसेस क्या होगी, कांस्टेंट प्रेशर होगी। ये कई बार कई एग्जाम में अलग अलग तरीके से आपसे पूछा, आ, कई बार कई एग्जाम में पूछा जा चुका है। ओके, तो करेक्ट आंसर क्या होगा, option C will be the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं हम। क्वेश्चन नंबर 107 क्या बोल रहा है, a gas is compress in a cylinder by a movable piston to a volume one half of its original volume. चलिए हमारे पास एक सिलेंडर है, इसके अंदर हम गैस को कंप्रेस कर रहे हैं। इनिशियल वॉल्यूम हमने बोल दिया V और कंप्रेस करके हमने वॉल्यूम बना दिया कितना, वन हाफ, मतलब कि आधा कर दिया, V by two कर दिया। ओके, कंप्रेस क्या बोला है, during the process three thousand three hundred kilo joule heat left the gas. तो इस प्रोसेस के दौरान हीट बाहर निकल रही है, कितनी बाहर निकल रही है, 300 किलो जूल हीट बाहर निकल रही है। Okay, and the internal energy remain same. यहां पर इंटरनल एनर्जी में कोई चेंज नहीं हो रहा है, change in internal energy will be zero. Internal energy remain same मतलब चेंज इन इंटरनल एनर्जी क्या होगा, जीरो होगा। The work done on the gas is, तो यहां पर वर्क डन कितना होगा गैस पर। तो यार ये तो आपको क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते ही समझ में आ गया होगा कि इंटरनल एनर्जी में कोई चेंज नहीं आ रहा है, मतलब टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं आ रहा है, टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं आ रहा। हीट यहां से बाहर निकल रही है कितनी, 300 किलो जूल। तो 300 किलो जूल अगर हीट बाहर निकल रही है तो डेफिनेटली ये हीट जो होगी, ये यहां पर हम इसके ऊपर जो वर्क कर रहे हैं वही हीट के फॉर्म में बाहर निकलेगा, क्योंकि इंटरनल एनर्जी में तो कोई चेंज नहीं है ना, इंटरनल एनर्जी में कोई चेंज नहीं है, तो ये जीरो है। तो dQ is equal to क्या बन जाएगा, dW बन जाएगा, तो 300 किलो न्यूटन मीटर आंसर आ जाएगा। अब देखिए बिल्कुल कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, किलो जूल जो होता है यही किलो न्यूटन मीटर के बराबर होता है, ये भी चीज आप ध्यान रखें। तो ऐसे क्वेश्चन को आप डायग्राम जब आप बनाओगे तो चीजें ऑटोमेटिकली आपको समझ में आ जाएगी। सभी अभी तक हमने जो क्वेश्चन देखे मैक्सिमम वो में फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स आपको पता होना चाहिए, जो हीट सप्लाई करते हैं वही वर्क के बराबर होगा। कब होगा, जब change in internal energy zero रहेगी। तो ये हम बोल सकते हैं कि it's a isothermal process, it's a isothermal process. अब क्या होता है कि स्टूडेंट यहाँ पर फिर ये अगर समझ जाता है कि आइसोथर्मल प्रोसेस है तो वहां पर फिर वो P1 V1 L N V2 by V1 उससे भी हम निकाल सकते हैं, बट इनिशियल प्रेशर वॉल्यूम कहाँ दिया है हमें, चलो V1 by V2 ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा, बट यहाँ पर P1 V1 की भी तो जरूरत पड़ेगी। तो फॉर्मूले से आप निकाल पाते हैं, कब निकाल पाते हैं, जब यहाँ पर इनिशियल कंडीशन आपको दी होती। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर देख लेते हैं। Yes, option D will be the correct answer. और कैसे बोला है उन्होंने, किस तरह से समझाया, हाँ उसी तरह से समझाया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, a thermoelectric engine which consist of two dissimilar electric conductor connected at two junction maintained at different temperature converts. देखिए क्या बोला है यहाँ पर, थर्मो इलेक्ट्रिक इंजन है, इंजन है तो इंजन जो होगा यहाँ पर इनपुट क्या होगा और आउटपुट क्या होगा ये आपको बताना। Thermoelectric engine which consist of two dissimilar electric conductor connected to a two junction, ये कुछ सीबेक इफेक्ट के जैसा आपको लग रहा है। सीबेक इफेक्ट में हम यही तो बात करते हैं, दो डिसिमिलर मेटल से हम दो जंक्शन बनाते हैं। ओके, तो यहां पर थर्मो इलेक्ट्रिक इंजन क्या करेगा, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को हीट एनर्जी में कन्वर्ट करेगा या हीट एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करेगा या मैकेनिकल वर्क को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करेगा या इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल वर्क। तो देखिए थर्मो इलेक्ट्रिक इंजन है तो मैकेनिकल वर्क की तो यहां पर कोई बात आएगी ही नहीं। थर्मो इलेक्ट्रिक इंजन है तो यहां पर मैकेनिकल वर्क की बात आएगी नहीं। अब देखिए दो अलग अलग टेम्परेचर पर मेंटेन्ड है, डिफरेंट टेम्परेचर पर मेंटेन्ड है, तो यहां पर ये क्या करेगा, जो Connected at two junction maintain at different temperature, maintain at different temperature, तो वहां पर जो एनर्जी होगी वो कौन सी एनर्जी होगी? वह एनर्जी होगी हीट एनर्जी। वह हीट एनर्जी आपकी कन्वर्ट होगी किसमें? इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए, I think. Yes, option B will be the correct answer, क्योंकि दो अलग-अलग टेम्परेचर पर मेंटेन है, दो डिफरेंट टेम्परेचर पर मेंटेन है, मतलब इनिशियली उसके पास कौन सी एनर्जी होगी? हीट एनर्जी होगी। और ये थर्मो इलेक्ट्रिक इंजन है तो ये हीट एनर्जी को किसमें कन्वर्ट करेगा? डेफिनेटली इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। तो थोड़ा सा आपको इस क्वेश्चन में सोचना था बस, और कुछ भी नहीं है, सिंपल क्वेश्चन था। तो इसका करेक्ट आंसर आपको पता चल गया। Now move to the next question 109, question number 109 क्या बोल रहा है? A fluid flowing along a pipe line undergoes a throttling process. Throttling process दिमाग में आ गया होगा, जहां पर एंथैल्पी जो होती है क्या होती है? इनलेट और एग्जिट पर कांस्टेंट होती है, ठीक है। Throttling process from 10 bar to 1 bar passing through a partially open valve. ये भी हमें पता है कि थ्रोटलिंग में प्रेशर क्या होता है? डिक्रीज होता है। इनिशियल प्रेशर जो है वो 10 बार है और फाइनल प्रेशर जो है कितना हो गया? 1 bar. Okay, passing through a partially open valve, partially open valve जो है ये एग्जांपल है थ्रोटलिंग का, ये भी आप ध्यान रखें। क्वेश्चन से ही बहुत सारी चीजें आप सीख जाओगे। Before throttling the specific volume of fluid is 0.05 metre cube per KG. Throttling के पहले स्पेसिफिक वॉल्यूम उसका दे रखा है हमें, and after throttling it will be 2 metre cube per KG. तो स्पेसिफिक वॉल्यूम थ्रोटलिंग के दौरान क्या हो जाता है? बढ़ जाता है, क्योंकि वो जो लिक्विड है वो वेपर में कन्वर्ट हो जाता है, हीट डेवलप होती है वहां पर फ्रिक्शन की वजह से। ओके, ये भी हमें यहां से समझ में आ गया। The change in specific internal energy during the throttling process. अब क्या बोला है कि change in specific internal energy during throttling process. Internal energy, अच्छा एंथैल्पी का अगर हमसे पूछा होता है तो एंथैल्पी में तो कोई चेंज नहीं आएगा, एंथैल्पी में तो कोई चेंज आएगा नहीं, बट हमसे यहां पर पूछा गया है कि इंटरनल एनर्जी में क्या चेंज आएगा। तो इंटरनल एनर्जी में क्या चेंज आएगा ये आपको बताना है। तो कैसे करें? थ्रोटलिंग प्रोसेस है, स्पेसिफिक वॉल्यूम जो है वो आपका बढ़ रहा है और प्रेशर जो है क्या हो रहा है? डिक्रीज हो रहा है। फ्लूइड बोला है यहां पर, कोई आइडियल गैस भी नहीं बोल रखा। आइडियल गैस अगर बोल देता तो आइडियल गैस के लिए आपको पता है कि आइडियल गैस में टेम्परेचर कांस्टेंट होता है थ्रोटलिंग के दौरान, एंथैल्पी कांस्टेंट है तो एंथैल्पी जो होती है टेम्परेचर का फंक्शन होती है, टेम्परेचर कांस्टेंट तो इंटरनल एनर्जी में भी कोई चेंज नहीं आएगा। इसका मतलब इसका आंसर जीरो तो नहीं आएगा। जो स्टूडेंट सोच रहे हैं कि इसका आंसर क्या होगा, जीरो होगा, तो जीरो तो नहीं होगा। अब चेंज इन इंटरनल एनर्जी अगर हमें निकालना है तो यहां पर अगर हम बात करें कि चेंज इन एंथैल्पी जो होता है ये क्या होता है, change in internal energy plus change in PV energy, change in PV energy. Okay, तो यहां पर ये जीरो है, तो चेंज इन इंटरनल एनर्जी जो हमारे पास आएगा, तो ये पीवी फ्लो एनर्जी में जो चेंज आएगा वही चेंज इन इंटरनल एनर्जी के बराबर बनेगा। तो यहां पर आपको क्या निकालना होगा, वॉल्यूम, स्पेसिफिक वॉल्यूम में चेंज आ रहा है और प्रेशर में भी चेंज आ रहा है। ओके, तो हम क्या लिखेंगे यहां पर, इसको चेंज को क्या लिखेंगे, P2 V2 minus P1 V1। समझ रहे हो बात को? और ये यहां पर नेगेटिव साइन लगा लेते हैं। ओके, तो इसको फिर उधर ले जाएंगे। तो इनिशियल प्रेशर, फाइनल प्रेशर कितना है, वन बार। वन बार को अपन टेन की पावर फाइव लिख लेते हैं, टेन की पावर फाइव। फाइनल वॉल्यूम कितना है, वी टू कितना है, टू। ओके, इनिशियल प्रेशर कितना है, फाइव बार, तो टेन है, तो टेन इंटू टेन की पावर फाइव भी आपको लिखना पड़ेगा। और इनिशियल वॉल्यूम जो है कितना है, initial volume will be point five metre cube. अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, काफी अच्छा क्वेश्चन है। तो टेन की पावर फाइव को आप कॉमन निकाल लीजिए, अंदर क्या बचेगा, two minus ten into point five कितना बचेगा, फाइव। तो ये बन जाएगा कितना, माई आंसर किसमें किलो जूल में दिया है, तो टेन की पावर थ्री से डिवाइड कर दूं, इतना समझ में आता है ना आपको। टेन की पावर थ्री से डिवाइड करूंगा तो यहां पर बचेगा टेन की पावर टू, मतलब हंड्रेड बचेगा। हंड्रेड को मल्टीप्लाई करेंगे किससे, माइनस थ्री से, तो ये बनेगा minus three hundred, minus three hundred kilo joule, minus three hundred kilo joule. अच्छा, और ये पर केजी रहेगा, पर केजी रहेगा, बिल्कुल पर केजी रहेगा। और यहां पर क्या है, minus change in internal energy, तो माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा, तो क्या आंसर आ जाएगा हमारा, option D will be the correct answer. काफी अच्छा क्वेश्चन था, जितना मैंने भी नहीं सोचा था उससे भी अच्छा क्वेश्चन ये निकला। अब आंसर देख लेते हैं, यस आंसर भी सही है बिल्कुल। तो समझ में आया होगा आपको किस तरह से आपको सोचना था। सॉल्यूशन दिया है, यस दिया हुआ है, उसी तरह से दिया हुआ है, बट हाँ अब मैंने जो बताया मेथड वही है, करने का तरीका मतलब कॉन्सेप्ट वही है, करने का तरीका सबका अलग अलग हो सकता है। तो यहाँ पर आप सॉल्यूशन को देख सकते हो। थ्रोटलिंग में क्या होगा, H1 और H2 सेम रहेंगे, तो यहाँ पर इन्होंने H1 इधर लिख लिया, H2 इधर लिख लिया, बाकी बात वही है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, 3300 किलो जूल पर केजी। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 110 क्या बोल रहा है question number 110, an insulated tank initially contain 0.25 kg of gas, okay, with an internal energy 200 kilo joule per kg. एक इंसुलेटेड टैंक बना लीजिए। काफी अच्छे अच्छे क्वेश्चन आ रहे हैं इस सेशन में। इस सेशन में क्या आपने देखा होंगे, हर सेशन में काफी अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं।
ये हमारे पास एक इंसुलेटेड टैंक है, इसके अंदर पॉइंट टू फाइव के जी गैस है स्टार्टिंग में, पॉइंट टू फाइव के जी गैस है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं। क्या बोला है? विथ एन इंटरनल एनर्जी, और इसकी इंटरनल एनर्जी कितनी है? स्पेसिफिक इंटरनल एनर्जी कितना है? 200 किलो जूल पर केजी है। ओके, और additional gas with an internal energy, अच्छा इसके अंदर गैस को ऐड कर रहे हैं, बहुत बढ़िया, और भी अच्छा क्वेश्चन बन गया। और इसकी इंटरनल एनर्जी कितनी है? इसकी इंटरनल एनर्जी है 300 kilo joule per KG. Okay, very good. And the enthalpy, अच्छा ये जो गैस हम इंटर करा रहे हैं इसकी एंथैल्पी हमें दी गई है कितनी? 400 kilo joule per KG, 400 kilo joule per KG. क्या बोला है? Enters the tank until the total mass of the gas content is 1 kg। अच्छा कब तक हम इसके अंदर इसको इंटर कराएंगे? जब तक टोटल मास कितना हो जाएगा, कितना ना हो जाए 1 केजी। मतलब ये 0.25 केजी ऑलरेडी था, तो ये जो गैस इंटर करी ये कितना केजी इंटर करेगी? ये 0.75 केजी इंटर कराना पड़ेगी आपको, क्योंकि इन दोनों का सम कितना होगा? 1 होगा ना। टोटल मास कितना हो गया सिस्टम के अंदर? 1 केजी हो गया ना। मतलब ये जो गैस हम इसके अंदर मिक्स कर रहे हैं इसका मास कितना होगा? 0.75 केजी होगा। Okay, the final internal energy in kilo joule per KG of the gas in the tank. क्या तो बढ़िया क्वेश्चन है। फाइनल इंटरनल एनर्जी आपको बताना। देखिए इनिशियल इंटरनल एनर्जी जो 0.25 केजी गैस थी उसकी कितनी थी? 200 किलो जूल पर केजी। तो फाइनल इंटरनल एनर्जी, ये भी गैस आ गई है, तो फाइनल इंटरनल एनर्जी आपको निकालना है, तो डेफिनेटली 200 से तो ज्यादा होगी, बट सारे ऑप्शन 200 से ज्यादा है। ओके, अब देखिए इसे क्वेश्चन को करने के लिए सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, मैं आपको बता देता हूं कि यहाँ पर टोटल इंटरनल एनर्जी अगर आपको निकालना है तो ये जो गैस थी इसकी जो इंटरनल एनर्जी रहेगी कितनी होगी, ये गैस कितनी थी पहले तो ये देखिए, क्योंकि पर केजी पूछा है ना, तो 0.25 केजी है, तो पॉइंट एक केजी की कितनी, तो 0.25 केजी की कितनी होगी, 0.25 मल्टीप्लाई बाय 200। अब यहां पर आपको एक कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि जब ये गैस इसके अंदर जाएगी तो इसकी जो एंथैल्पी है वही इसकी इंटरनल एनर्जी में कन्वर्ट होगी, इसकी जो एंथैल्पी है यही इसकी इंटरनल एनर्जी में कन्वर्ट होगी। अगर आपने एक अनस्टडी फ्लो का क्वेश्चन किया हो कि अगर हमारे पास एक इवैक्यूएटेड टैंक है उसके अंदर अगर हम गैस को फ्लो कराते हैं तो उसकी फाइनल इंटरनल एनर्जी जो होती है वो, वो जो गैस आ रही है उसकी एंथैल्पी के बराबर होती है। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कई बार एग्जाम में, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो यहां पर उसकी जो इंटरनल एनर्जी होगी तो यहां पर हम किसको लेंगे, एंथैल्पी को लेंगे। तो इसकी एंथैल्पी कितनी है, 400, बट कितना आ रहा है ये भी ध्यान रखना है, point seven five, point seven five into four hundred, तो point seven five into four hundred तो थ्री हंड्रेड, थ्री हंड्रेड प्लस पच्चीस परसेंट दो सौ का पचास, तो पचास प्लस 300, तो कितना बन जाएगा ये 350 किलो जूल पर केजी बन जाएगा। है क्या ऑप्शन में? Yes, it will be 350 kilo joule per KG. ये आपको यहां पर ध्यान रखना पड़ेगा। चलिए, यस करेक्ट आंसर भी है और सॉल्यूशन नहीं दिया था, कोई बात नहीं, मैंने बता दिया आपको। चलिए next question, question number 111, triple one, which one of the following is correct? The cyclic integral of del Q minus del W for a process is, process की बात चल रही है यहां पर, cyclic integral for a process del Q minus del W का साइक्लिक इंटीग्रल, तो del Q minus del W is equal to क्या होता है? डी यू होता है। First law of thermodynamics for a process हम पढ़ते हैं। अब इसका साइक्लिक इंटीग्रल, तो इसका साइक्लिक इंटीग्रल मतलब इसका भी साइक्लिक इंटीग्रल, तो दोनों का साइक्लिक इंटीग्रल। अब आपको यह चीज पता होना चाहिए कि किसी भी प्रॉपर्टी का जब हम साइक्लिक इंटीग्रल करते हैं तो प्रॉपर्टी जो होती है क्या होती है? पॉइंट फंक्शन होती है। और किसी भी पॉइंट फंक्शन वाली प्रॉपर्टी का साइक्लिक इंटीग्रल करोगे तो कितना आएगा? जीरो आएगा। और यही तो फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स बन जाता है साइकिल के लिए। ये जीरो होगा तभी तो हम बोलते हैं कि del Q, summation of del Q is equal to del W, क्योंकि चेंज इन इंटरनल एनर्जी जो होगा क्या होगा? जीरो होगा। देखिए क्वेश्चन को किस तरह से घुमा दिया है। पूछना क्या चाह रहा है? वो पूछना चाह रहा था कि जो इंटरनल एनर्जी होती है उसका साइक्लिक इंटीग्रल क्या होगा, बट उसने इंटरनल एनर्जी ना पूछते हुए क्या पूछा? Cyclic integral of del Q minus del W. तो ये आपको पता होना चाहिए del Q minus del W जो होता है चेंज इन इंटरनल एनर्जी के बराबर होता है। So the correct answer will be option C. Okay, चलिए देख लेते हैं। Yes, option C will be the correct answer. Now move to the next question. देखिए यहां पर सॉल्यूशन भी दिया हुआ है और उसी तरह से दिया हुआ है। This is the first law for a close system undergoing a cycle. Del W minus del Q zero होगा। ओके, क्वेश्चन नंबर 112 क्या बोल रहा है देखिए, 1 kg of ice at 0 degree Celsius is completely melted into a water at 0 degree Celsius. अब आपको यहां पर ध्यान रखना है कि ये जो आइस है ये भी 0 डिग्री सेल्सियस पर है और जो वाटर हमें मिल रहा है ये भी 0 डिग्री सेल्सियस पर है। मतलब यहां पर क्या हो रहा है? फ्यूजन हो रहा है, बिल्कुल मेल्ट हो गया और ये 1 बार प्रेशर रहेगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर है। The latent heat of fusion of water is 333 kilo joule per KG. देखिए ये वैल्यू आपको याद भी रखना है, ये अप्रोक्सीमेट 334 होता है। यहां पर क्वेश्चन में ऑलरेडी हमें दे दिया गया है तो ये आपको 333 लेना है, ठीक है।
नेक्स्ट क्या बोला है, the density of water and ice at zero degree Celsius triple nine K G per metre cube and nine one six K G per metre cube. देखिए यहां पर आपको डेंसिटी दी गई है किसकी, वाटर की और आइस की। तो ये आपको पता होना चाहिए कि आइस की डेंसिटी जो होती है वो कम होती है। तो यहां पर देखिए, यहां पर वैल्यू भी आपको दी गई है नाइन वन सिक्स, ये आइस की डेंसिटी होगी और ये किसकी होगी, वाटर की। तो वाटर की density triple nine KG per metre cube और आइस की डेंसिटी जो हमें दी गई है कितनी दी गई है, नाइन वन सिक्स दी गई है, ठीक है, respectively. What are the approximate value of work done and energy transfer as heat for the process respectively. तो देखिए क्या क्या निकालना है, वर्क डन निकालना है और हीट ट्रांसफर हमको निकालना है। तो देखिए प्रोसेस क्या हो रही है पहले इसको आप समझिए। हमारे पास वन के जी आइस है जीरो डिग्री सेल्सियस पर, इसको हम क्या कर रहे हैं, मेल्ट कर रहे हैं। मास तो वही रहेगा वन के जी और इसको हम कन्वर्ट कर रहे हैं किसमें, वाटर में। It is also at zero degree Celsius और ये भी क्या है, जीरो डिग्री सेल्सियस पर। तो देखिए वर्क ट्रांसफर होगा क्या, वर्क ट्रांसफर यहां पर अगर वॉल्यूम में अगर चेंज होता है तो हम बोलते हैं कि वर्क ट्रांसफर होगा। तो डेफिनेटली जब आइस मेल्ट होगी तो वॉल्यूम में क्या होगा, चेंजेस होगा, लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा है, क्योंकि आइस की डेंसिटी कम है, वाटर की डेंसिटी जो है क्या है, ज्यादा है। तो यहां पर वॉल्यूम में चेंज आपको देखने को मिलेगा और प्रेशर क्या है, कांस्टेंट है। तो यहां पर वर्क इंटरेक्शन भी होगा और हीट इंटरेक्शन होगा, डेफिनेटली होगा, क्योंकि यहां पर क्या हो रहा है, ये मेल्टिंग हो रही है और मेल्टिंग कैसी प्रोसेस है, फ्यूजन कांस्टेंट टेम्परेचर प्रोसेस है, फेज चेंज प्रोसेस है। तो यहां पर हीट इंटरेक्शन जो होगा कितना होगा, ये लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन जो कि ऑलरेडी हमें दिया गया है कितना, three thirty three kilo joule per KG. तो हीट ट्रांसफर जो होगा कितना होगा, three thirty three kilo joule per KG होगा। तो ये तो हमें पहले ही पता चल गया हीट ट्रांसफर जो होगा कितना होगा, थ्री थर्टी थ्री। तो दो ऑप्शन में थ्री थर्टी थ्री दिया गया। अब वर्क ट्रांसफर हमें निकालना, वैसे तो आप देखिए क्वेश्चन को ऑप्शन से भी कर सकते हो। अब यहां पर आपको यह पता होना चाहिए कि आइस का वॉल्यूम जो रहेगा वो क्या रहेगा, ज्यादा रहेगा। इसका वॉल्यूम क्या रहेगा, ज्यादा रहेगा। जब मेल्टिंग होगी तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, क्योंकि आइस की डेंसिटी क्या होती है, कम होती है। तो यहां पर वॉल्यूम क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है ना, तो वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा है तो पीडीवी, पीडीवी वर्क आप निकालेंगे तो final volume minus initial volume, final कम है इनिशियल ज्यादा है तो नेगेटिव आंसर आएगा, प्रेशर कांस्टेंट है तो definitely the correct answer will be option A. मतलब अब यहां पर एक और चीज है, नन ऑफ दिस भी दिया हुआ है, नन ऑफ द एबो, तो यहां पर आपको कैलकुलेट ही करना होगा। दो ऑप्शन तो हमने एलिमिनेट कर दिए, बट यहां पर आपको कैलकुलेट करना होगा। अब कैलकुलेट कैसे करें, देखिए यहां पर हमें डेंसिटी दी गई है और मास दिया गया है, तो मास वन के जी है तो आप इनिशियल वॉल्यूम निकाल लीजिए। इनिशियल वॉल्यूम कितना होगा, density is equal to mass upon volume, तो यहां पर इनिशियल वॉल्यूम क्या जाएगा, मास बाय डेंसिटी। तो हम वॉल्यूम निकालेंगे किसका, आइस का निकालेंगे, तो आइस का वॉल्यूम हम निकालेंगे तो मास हमने ले लिया कितना, वन, आइस की डेंसिटी हमें दी गई है कितनी, नाइन वन सिक्स, ये इनिशियल वॉल्यूम आ गया। फाइनल वॉल्यूम जो रहेगा V2 हम बोल रहे हैं, और ये वॉल्यूम किसका है, वाटर का, तो ये वॉल्यूम कितना रहेगा, मास तो वही रहेगा वन, और डेंसिटी कितना है ट्रिपल नाइन। तो चेंज इन वॉल्यूम आप निकाल लीजिए यहाँ पर, और प्रेशर वन बार हमें दिया गया है तो वन बार प्रेशर जो होता है कितना होता है, टेन की पावर फाइव। तो वर्क इंटरेक्शन जो होगा कितना होगा, वन इंटू टेन की power five. Initial volume, final volume कितना आ गया था, one divided by triple nine minus one divided by nine one six. तो इसको आप कैलकुलेट कर लीजिए, और ये वर्क जो हमें मिलेगा ये किसमें मिलेगा, जूल में। इसको हम न्यूटन मीटर भी लिख सकते हैं। किलो जूल में अगर ऑप्शन दिया है देख लेते हैं, यस जूल में ही दिया हुआ है, तो जूल में आप निकाल सकते हो इसको। One triple nine, one divided by triple nine minus one divided by nine one six, इसको आप मल्टीप्लाई कर लीजिए किससे, टेन की पावर फाइव से, तो ये आएगा minus nine point zero seven joule. ये आपको मैं पहले ही बता चुका था कि आंसर जो आएगा वो नेगेटिव आएगा, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option A will be the correct answer. या तो आप सॉल्व करें या थोड़ा सा रिस्क ले लें, दो ऑप्शन ऑलरेडी अपन एलिमिनेट कर चुके हैं, बट यहाँ पर ये नेगेटिव में आएगा ये हम श्योर थे, तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका, option A will be the correct answer. चलिए now move to the next question, question number one one three. देखिए सॉल्यूशन भी आप यहाँ पर दिया हुआ है। हीट ट्रांसफर मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, हीट ट्रांसफर जो होगा लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन के बराबर होगा थ्री थर्टी थ्री किलो जूल। जब आइस मेल्ट करेगी लिक्विड स्टेट में आएगी तो वहां पर वहां से कुछ हीट रिजेक्ट होगी, तो वही हीट ट्रांसफर आपका यहाँ पर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, a balloon which is initially collapse and flat is slowly filled with a gas at hundred kilo pascal. ठीक है, हमारे पास एक फ्लैट बलून है और इसको हम फिल कर रहे हैं एक गैस से, और जिसका प्रेशर हमें दिया हुआ है कितना, hundred kilo pascal. Okay, so as to form it into a sphere. अच्छा, ये बलून जो है क्या बन गया है कि स्फीयर बन गया। इसको हम स्फीयर बना लेते हैं, और इस स्फीयर का डायमीटर हमें दिया हुआ है वन मीटर, रेडियस दिया हुआ है, तो डायमीटर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा।
Diameter will be 2 meter. Okay, the work done by the gas in the balloon during the filling process. तो देखिए प्रेशर जो है यहाँ पर कांस्टेंट रहेगा, तो वर्क डन जो होगा, बलून जो है क्या है, क्लोज सिस्टम है, क्लोज सिस्टम है तो वर्क इंटरेक्शन जो होगा वो कितना होगा, पीडीवी। तो चेंज इन वॉल्यूम आपको निकालना है। इनिशियली फ्लैट है तो इनिशियल वॉल्यूम जो रहेगा क्या रहेगा, जीरो रहेगा। फाइनल वॉल्यूम, ये एक स्फेरिकल शेप का बलून बन गया है तो फाइनल वॉल्यूम क्या होगा, इस स्फीयर का वॉल्यूम। तो स्फीयर का वॉल्यूम का रिलेशन आपको पता होना चाहिए four by three pi r cube, ये फाइनल वॉल्यूम होगा। तो यही चेंज इन वॉल्यूम होगा क्योंकि इनिशियल वॉल्यूम तो जीरो है और प्रेशर आपको दिया हुआ है कितना, हंड्रेड किलो पास्कल। तो वर्क इंटरेक्शन जो होगा कितना होगा, हंड्रेड किलो पास्कल। ऑप्शन सारे किलो जूल में, तो आप प्रेशर को भी किलो पास्कल में रखें। Hundred into change in volume जो है कितना है, four by three pi r cube. Radius one metre दे रखा है तो वन का क्यूब। तो इसको आप जब सॉल्व करेंगे तो देखिए four by three into pi और इसको आप मल्टीप्लाई कर दीजिए किससे, हंड्रेड से। So it will be forty two, okay, hundred kilo pascal. तो ये आएगा आपका फोर टू जीरो। तो करेक्ट आंसर जो होगा क्या होगा, option C will be the correct answer. चलिए four by three pi r cube, इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे उनसे तो four by three, yes four one eight सही है, four one eight will be the correct answer. Next question, question number one one four. देखिए क्या बोल रहा है, a four kilo watt twenty litre water heater is switched on for ten minute. तो देखिए इस वाटर हीटर की कैपेसिटी हमें दे रखी है कितनी, फोर किलो वाट। तो कैपेसिटी जो दी गई है फोर किलो वाट। अब ये आपको पता होना चाहिए किलो वाट का मतलब क्या होता है, किलो जूल पर सेकंड। इसको चलाया कितनी देर तक, दस मिनट तक। The heat capacity C for the water, तो हीट कैपेसिटी वाटर की हमें दे रखी है four kilo joule per KG kelvin. Assuming all the electrical energy has gone into the heating of water, the increase of the water temperature. देखिए जो हीटर हम चला रहे हैं उससे क्या हो रहा है, ये जो वाटर है इसका मास हमें दे रखा है, कितना दे रखा है, ट्वेंटी लीटर।
और यहां पर हमने हीटर लगा दिया और ये हीटर से जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी जा रही है, ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी क्या कर रही है, इसके टेम्परेचर को इंक्रीज कर रही है। तो हमें यही बताना है कि टेम्परेचर में कितना चेंज आएगा। तो अब यहां पर देखिए इस क्वेश्चन में क्या दिक्कत आ सकती है, आपको ये समझना होगा कि ये 20 लीटर, हमें मास हमेशा किसमें जरूरत देता है, केजी में। तो कई बार कई सेशन में मैं आप लोगों को बता चुका हूं कि litre equal to KG in case of water. तो ये 20 लीटर आपको दे रखा है, तो इसको आप डायरेक्टली 20 केजी ले लीजिए, क्योंकि वाटर की डेंसिटी हम कंसिडर करते हैं कितना, 1000 केजी पर मीटर क्यूब। तो मास हमें पता चल गया, मास अगर हमें पता है तो एम सी डेल्टा टी जो रहेगा ये किसके बराबर रहेगा, जो हीटर एनर्जी सप्लाई करा। अब हीटर की कैपेसिटी हमें दे रखी है, capacity will be 4 kilowatt. 4 kilowatt का मतलब क्या हुआ, 4 किलो जूल एनर्जी पर सेकंड वो सप्लाई कर रहा है। कितनी देर तक हमने चलाया इस हीटर को, ये 10 मिनट तक। तो 4 किलो जूल पर सेकंड है, 10 मिनट तक अगर हम इसको चलाएंगे तो कितना एनर्जी जाएगा वाटर के पास, तो ये हो जाएगा आपका 10 मल्टीप्लाई बाय 60। यहां पर ये मास हमें दे रखा है 20, सी हमें दे रखा है कितना है 4, और चेंज इन टेम्परेचर हमें यहां से निकालना है, तो 4 से 4 कैंसिल आउट हो जाएगा। यहां पर इसको आप सॉल्व करेंगे, 0 से 0 कैंसिल आउट हो जाएगा, 2 से ये 6 कैंसिल आउट हो जाएगा, 30 will be the change in temperature. Yes, so the correct answer will be option D. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 115 क्या बोल रहा है, in which one of the following process in a close system the thermal energy transfer to the gas is completely converted into a internal energy resulting in an increase in the gas temperature. ठीक है, इससे दो क्वेश्चन हम ऑलरेडी कर चुके हैं। एक पहला क्वेश्चन क्या था कि ऐसी कौन सी प्रोसेस है जिसमें जो भी हम एनर्जी ट्रांसफर करेंगे वह इंटरनल एनर्जी को इंक्रीज करने में काम आएगी। एक क्वेश्चन हमने देखा था कि जो हीट ट्रांसफर हम कर रहे हैं उससे एंथैल्पी चेंज हो रही, तो प्रेशर जो प्रोसेस होगी वो कौन सी होगी। अब यहां पर क्वेश्चन क्या बोला है, देखिए, the thermal energy transfer to the gas is completely converted into internal energy resulting in an increase in gas temperature. देखिए अगर इंटरनल एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है टेम्परेचर बढ़ेगा, नो डाउट बढ़ेगा। मतलब जो भी हम हीट सप्लाई कर रहे हैं उससे क्या हो रहा है, इंटरनल एनर्जी बढ़ रही है, इंटरनल एनर्जी बढ़ रही। अब देखिए जो भी हम हीट सप्लाई करते हैं इससे क्या क्या हो सकता है। जो भी हम हीट सप्लाई करते हैं either it increase the internal energy of the system और either it can perform some amount of work. तो जो भी हीट सप्लाई कर रहे हैं उससे केवल इंटरनल एनर्जी इंक्रीज हो रही है, इसका मतलब यहां पर वर्क इंटरेक्शन जो होगा क्या होगा, जीरो होगा। और वर्क इंटरेक्शन जीरो किस प्रोसेस में होता है, अब क्लोज सिस्टम बोल रखा है यहां पर। क्लोज सिस्टम प्रोसेस कौन सी होगी जिसमें वर्क इंटरेक्शन जीरो होगा। तो क्लोज सिस्टम वर्क आपको पता होना चाहिए, इट विल बी पीडीवी। और पीडीवी जीरो कब होगा? पीडीवी जीरो होगा जब वी क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। वी कांस्टेंट रहेगा तो चेंज इन वॉल्यूम जो रहेगा जीरो रहेगा, चेंज इन वॉल्यूम जीरो रहेगा तो वर्क इंटरेक्शन भी जीरो रहेगा। और अगर वॉल्यूम अगर कांस्टेंट है तो ऐसी प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, आइसोकोरिक प्रोसेस बोलेंगे, जिसमें वॉल्यूम क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। आइसोकोरिक के अलावा इसका एक और नाम है, वो भी आपको पता होना चाहिए, आइसोमेट्रिक। यहां पर ऑप्शन में आइसोमेट्रिक भी हो सकता है। चलिए देखिए, फ्री एक्सपांशन से कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, यहां पर एक बहुत अच्छा ऑप्शन डाल दिया है। फ्री एक्सपांशन में इंटरनल एनर्जी जो होती है वो कांस्टेंट रहती है, इनिशियल और फाइनल इंटरनल एनर्जी सेम होती है, कोई वर्क इंटरेक्शन नहीं होता है, कोई हीट इंटरेक्शन भी नहीं होता है। जबकि यहां पर क्वेश्चन में क्या बोला गया था, जो हम हीट सप्लाई कर रहे हैं उससे इंटरनल एनर्जी चेंज हो रही है। तो क्या होता है, जब भी ऑप्शन में फ्री एक्सपांशन दिखता है, क्योंकि फ्री एक्सपांशन के क्वेश्चन जो है फ्रीक्वेंटली पूछे जाते हैं, तो अगर आपने क्वेश्चन को ध्यान से नहीं पढ़ा तो फिर आप गड़बड़ी कर सकते हो उस क्वेश्चन में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 116 क्या बोल रहा है, which one of the following express the reversible work done by the system between state 1 and 2। देखिए reversible work done by the system, अब देखिए यहां पर ब्रैकेट में लिखा हुआ है स्टडी फ्लो, ये स्टडी फ्लो लिखा हुआ है। अगर स्टडी फ्लो अगर नहीं लिखा होता तो इसके एक से अधिक आंसर हो सकते थे। अब यहां पर स्टडी फ्लो अगर लिखा हुआ है, इसका मतलब ये किसकी बात चल रही है, ओपन सिस्टम की बात चल रही है। ओपन सिस्टम में वर्क इंटरेक्शन क्या होता है किसी रिवर्सिबल प्रोसेस की अगर हम बात करें तो, तो ये ओपन सिस्टम में वर्क इंटरेक्शन जो होगा क्या होगा, integration of minus VdP. Close system की अगर बात होती तो यही बन जाता है PdV. So the correct answer will be 1 से 2 की बात चल रही है तो ऑप्शन बी जो होगा क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा माइनस वीडीपी का इंटीग्रेशन कहां से कहां तक, 1 से 2 तक। Yes, next question, question number 117 क्या बोल रहा है, in a reversible isothermal expansion process the fluid expand from 10 bar to 10 bar and 2 metre cube to 2 bar 10 metre cube. देखिए इनिशियल प्रेशर जो है वो हमें दे रखा है 10 बार और फाइनल प्रेशर हमें दे रखा है 2 बार। प्रेशर कम हो रहा है, इसका मतलब क्या है, definitely it will be expansion process. Expansion में क्या होता है, वॉल्यूम बढ़ता है, तो यहाँ पर 2 मीटर क्यूब इनिशियल और फाइनल जो है क्या है 10 मीटर क्यूब। एक्सपांशन हो रहा है, इसका मतलब यहाँ पर हमें वर्क मिलेगा। अब क्या बोला है क्वेश्चन में, during the process the heat supply will be 100 kilowatt, the work done during the process. अब देखिए क्वेश्चन में अगर आप कैलकुलेशन करने बैठ गए तो गड़बड़ी कर सकते हो। अब क्वेश्चन को अगर आप ध्यान से पढ़ें तो ये जो क्वेश्चन है किसका क्वेश्चन है, आइसोथर्मल प्रोसेस का क्वेश्चन है और आइसोथर्मल प्रोसेस में आपको पता होना चाहिए कि इंटरनल एनर्जी में कोई चेंज नहीं होगा, क्योंकि टेम्परेचर क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, और टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा तो जितना आप हीट सप्लाई करते हो उतना ही वर्क इंटरेक्शन होगा। और ये बात सुनकर आपको अजीब लग रहा होगा कि जितना हीट सप्लाई करेंगे उतना वर्क कैसे पॉसिबल है। Is it the violation of second law of thermodynamics? बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स जो होता है it is applicable only for cycle. Process में एनीथिंग इज पॉसिबल। जितना हीट सप्लाई करोगे उतना वर्क मिल जाएगा, इवन जितना हीट सप्लाई करते हैं उससे ज्यादा भी वर्क मिल सकता है, इवन कुछ भी हीट सप्लाई नहीं करेंगे उससे भी उस, तब भी हमें वर्क मिल सकता है। ये प्रोसेस में पॉसिबल होता है, साइकिल के अंदर ये पॉसिबल नहीं होता है कि जितना हीट सप्लाई करेंगे उतना वर्क हमें मिले। तो it is not a violation of second law of thermodynamics, ये बात भी ध्यान रखें। सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स किसके लिए वैलिड होता है? साइकिल के लिए। तो यहां पर हीट सप्लाई हमें दे रखा है कितना, heat supply will be 100 kilowatt. तो डेफिनेटली वर्क इंटरेक्शन जो होगा वो भी कितना होगा, 100 किलोवाट होगा। कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं। कैलकुलेट अगर हमें करना होगा तो कैसे हम कैलकुलेट करेंगे, इनिशियल प्रेशर वॉल्यूम भी हमें दे रखा है। तो वर्क इंटरेक्शन जो होगा कितना होगा, P1 V1 ln P2 V2, P2 expansion हो रहा था यहां पर लिखेंगे P1 by P2। इससे भी आप कैलकुलेट करेंगे तो आंसर सेम ही आएगा। So the correct answer will be option B. देखिए यहां पर भी बिना कैलकुलेशन से उन्होंने आंसर निकाल दिया है, 100 kilowatt will be the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 118 क्या बोल रहा है, 85 kilo joule of heat is supply to a close system at a constant volume. Close system है, वॉल्यूम कांस्टेंट है, हीट, हीट सप्लाई कितना हो रहा है, 80 kilo joule. During the next process the system reject 90 kilo joule of heat at a constant pressure. देखिए पहली जो प्रोसेस है वो कांस्टेंट वॉल्यूम है जिसमें हीट सप्लाई कितना हो रहा है, 85 किलो जूल। उसके बाद में कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस है जिसमें system reject heat 90 kilo joule, then while 20 kilo joule of work is done. ये कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस जो है इसमें 90 किलो जूल हीट का इंटरेक्शन हो रहा है, 20 किलो जूल वर्क इंटरेक्शन हो रहा है। The system is brought to a original state by an adiabatic process. The initial internal energy is 100 kilojoule, then the quantity of work transfer during the process. देखिए अब क्वेश्चन जो है इसमें तीन प्रोसेस है, तो यहाँ पर इसको आपको प्लॉट करना पड़ेगा तभी आप इसका आंसर निकाल सकते हो। देखिए अगर हम यहाँ पर इसके लिए पीवी डायग्राम बनाते हैं तो किस तरह से बनेगा इसका पीवी डायग्राम। सबसे पहली जो प्रोसेस है क्या है यहाँ पर देखिए, 85 kilo joule of heat is supply to a close system at constant volume. Volume constant process अगर हमें बनाना है, हीट सप्लाई अगर हम कर रहे हैं तो प्रेशर बढ़ेगा, मतलब ये प्रोसेस जो है वो एक वर्टिकल लाइन से हमें रिप्रेजेंट करनी पड़ेगी।
वन से टू। देन क्या बोला, the system reject 90 kilo joule of heat at constant pressure. Pressure constant, heat अगर रिजेक्ट हो रही तो डेफिनेटली वॉल्यूम क्या होगा, डिक्रीज होगा, तो टू से थ्री जो प्रोसेस होगी कुछ इस तरह से बनेगी। Next, the system is brought to the original state by adiabatic process. तो एडियाबैटिक प्रोसेस एक कर्व की मदद से हम रिप्रेजेंट करते हैं, तो ये वापस हम आ गए वन पर। तो देखिए वन से टू में क्या हो रहा है, 85 kilo joule of heat is supply. यहां पर हीट सप्लाई कर रहे हैं हम कितना, 85 किलो जूल। और टू से थ्री में क्या हो रहा है, the system reject 90 kilo joule. यहां पर ये हीट रिजेक्ट कर रहा है कितना, 90 kilo joule at constant pressure, while 20 kilo joule of work is done on it. Done on it मतलब इसके ऊपर वर्क हो रहा है कितना, 90, sorry it will be 20 kilo joule. ये वर्क है, ध्यान रखें, और ये दोनों हीट है। अब क्या बोला है, the system brought to the original state by an adiabatic process, the initial internal energy, यहां पर इस पॉइंट पर इनिशियल इंटरनल एनर्जी हमें दे रखा है U1 कितना, 100 किलो जूल। क्या बोला है, then the quantity of work transfer during the process is. तो इस प्रोसेस के दौरान वर्क ट्रांसफर आपको निकालना है। तो देखिए वर्क ट्रांसफर निकालने का ये एक साइकिल बन गया, तो वर्क ट्रांसफर निकालने का एक तरीका तो ये है कि एरिया अंडर दिस साइकिल, ये वर्क ट्रांसफर बन जाएगा। ओके, ये एरिया हम कैसे निकालें? अच्छा, net heat transfer is equal to net work transfer cycle के लिए हम लगा सकते हैं, बिल्कुल लगा सकते हैं। अब ये जो प्रोसेस है थ्री टू वन, ये three to one adiabatic process देखिए क्वेश्चन में बोला गया है, ये आपको ध्यान रखना है। एडियाबैटिक प्रोसेस, इसका मतलब यहाँ पर हीट ट्रांसफर जो होगा क्या होगा, जीरो होगा। तो हीट ट्रांसफर जीरो होगा तो इस प्रोसेस में, इस प्रोसेस में, इस प्रोसेस, तीनों प्रोसेस में हीट ट्रांसफर हमें दे रखा है, तो वर्क ट्रांसफर डेफिनेटली हम निकाल सकते हैं। तो net work transfer is equal to क्या होगा, समेशन ऑफ क्यू। तो समेशन ऑफ क्यू साइन का आप ध्यान रखें, यहाँ पर हीट सप्लाई कर रहे हैं to the system, so it will be taken as positive, तो 85 पॉजिटिव रहेगा। यहाँ पर ये वर्क है, यहाँ से हीट रिजेक्ट हो रही है 90 किलो जूल, तो ये रहेगा नेगेटिव 90, और यहाँ पर इस प्रोसेस में तो कोई हीट ट्रांसफर नहीं हो रहा है तो जीरो। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, ये minus five kilo joule, minus five kilo joule, और साथ में यहाँ पर ये एडियाबैटिक प्रोसेस, देखिए कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस है, इसमें तो कोई वर्क इंटरेक्शन होगा नहीं, तो डब्ल्यू वन टू प्लस क्या लिखेंगे हम यहाँ पर, डब्ल्यू टू थ्री प्लस यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, डब्ल्यू three one, ये नेट वर्क है। यहाँ पर इस एडियाबेटिक प्रोसेस में वर्क ट्रांसफर हमें निकालना है। तो डब्ल्यू वन टू हमें कितना दिया है, ये तो जीरो होगा क्योंकि ये कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस है। डब्ल्यू टू थ्री कितना है, ये वर्क कर रहे हैं तो ये नेगेटिव रहेगा माइनस ट्वेंटी, तो ये माइनस ट्वेंटी उधर जाएगा तो ये कितना बन जाएगा फिफ्टीन। यस, माइनस ट्वेंटी उधर जाएगा तो इस एडियाबेटिक प्रोसेस में हमें वर्क कितना मिलेगा थ्री से वन में, ये बन जाएगा minus five plus twenty, so it will be fifteen kilo joule. Okay, तो अब यहां पर पूछा क्या है, the quantity of work transfer during the process. अब यहां पर आपको समझना होगा प्रोसेस का वर्क पूछा है, मतलब ये जो लास्ट प्रोसेस है थ्री टू वन, इस प्रोसेस में जो वर्क इंटरेक्शन होगा वो हमें निकालना है। तो ये कितना आ जाएगा आपका fifteen kilo joule. So the correct answer will be option D. Okay, next question, question number one one nine. देखिए क्या है question, the thermal electric power plant produce thousand megawatt of power if the coal release nine hundred into ten की पावर सेवन, ये कितना होगा टेन की पावर सेवन, सेवन है kilo joule per hour of energy, then the rate at which the heat rejected from the power plant. देखिए एक थर्मल इलेक्ट्रिक पावर प्लांट है जो कि थाउजेंड मेगावाट पावर प्रोड्यूस कर रहा है। ओके, जो कोल हम सप्लाई कर रहे हैं उससे कितनी हीट रिलीज हो रही है, हो रही है नाइन हंड्रेड इंटू टेन की पावर सेवन किलो जूल पर आवर। सबसे पहले तो इसको भी आप किलो वाट में कन्वर्ट कर लीजिए क्योंकि यहाँ पर भी वॉट में आंसर दिया हुआ है। तो ये नाइन हंड्रेड इंटू टेन की पावर सेवन ये किलो जूल पर आवर है, तो आवर को आपको सेकंड में कन्वर्ट करना होगा तो ये थ्री सिक्स डबल जीरो से आपको डिवाइड करना पड़ेगा। ये हम हीट सप्लाई कर रहे हैं, ऐसा कुछ आप इसको समझ सकते हो। Then the rate at which the heat rejected. अब देखिए जो हम हीट सप्लाई करते हैं उससे हमें ये वर्क मिल रहा है, ये पावर हमें मिल रहा है, बाकी की रिमेनिंग हीट जो होगी वो क्या होगी, रिजेक्ट होगी। तो इसको आप कैलकुलेट कर लीजिए पहले, तो ये कितना मेगावाट बनेगा। मेगावाट में अगर इसको हमें कन्वर्ट करना है तो इसको अगेन टेन की पावर सिक्स से आपको क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। तो इसको आप इससे डिवाइड करेंगे तो ये बन जाएगा आपका कितना, ten by four, two point five megawatt बन जाएगा। ये हीट हम सप्लाई कर रहे हैं। ओके, और पावर आउटपुट जो हो रहा है कितना हो रहा है, thousand megawatt power. Okay, thousand megawatt, पंद्रह सौ मेगावाट आंसर आएगा इसका। यहाँ पर कुछ गड़बड़ी कर रहे हैं अपन। अच्छा ये किलो जूल है ना, तो टेन के पावर थ्री से आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा यहाँ पर।
यहाँ पर 10 की पावर 3 से भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ना, तो इसको 10 की पावर 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 2.5 इंटू टेन की पावर 3, 2.5 इंटू टेन की पावर 3 कितना बन जाएगा, 2500। ये 2500 मेगावाट आप क्या कर रहे हो, हीट सप्लाई कर रहे हो, जिससे वर्क कितना मिल रहा है, 1000 मेगावाट। तो हीट रिजेक्ट जो होगा कितना होगा, ये हो जाएगा 2500 minus 1000, so it will be 1500 megawatt will be the heat reject. चलिए, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर भी हमें पता चल गया, it will be option B. और किस तरह से कैलकुलेट किया, वही जो कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया। ये 2500 मेगावाट एनर्जी रिलीज होगी कोल के कंबसन से, और यहाँ पर हमें जो पावर मिल रहा है वो कितना मिल रहा है, 1000 मेगावाट हमें पावर मिल रहा है। तो, अ, हीट रिजेक्ट कितना होगा, रिमेनिंग जो है वो हीट रिजेक्ट में चला जाएगा। चलिए, last question of today's session is 0.70 kg per second of air enter with a specific enthalpy 290 kilo joule. देखिए मास दे रखा है, मास फ्लो रेट दे रखा है और उसकी स्पेसिफिक एंथैल्पी हमें दे रखी है, and leaves it with 450 kilo joule of specific enthalpy. ये किलो जूल पर सेकंड होना चाहिए, वो भी स्पेसिफिक दे रखा है, कोई दिक्कत नहीं है। Velocity at inlet and exit is 6 and 2 meter per second respectively. Assuming adiabatic process, what is the power input to the compressor? अब देखिए कंप्रेसर में पावर इनपुट निकालना है, तो कंप्रेसर में पावर इनपुट निकालना है तो सबसे पहले तो आप ध्यान रखें कि कंप्रेसर जो होता है एक स्टेडी फ्लो डिवाइस होता है, तो इसके लिए हम स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन लिखेंगे क्या, H one plus C one का square by two plus G Z one plus heat transfer is equal to H two plus C two का square by two plus G Z two plus work transfer. अब देखिए कंप्रेसर में जो प्रोसेस होती है it will be adiabatic process, तो heat transfer will be zero, change in potential energy will be neglected, तो ये दोनों टर्म भी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। इनिशियल एंथैल्पी दे रखी है। अब देखिए एंथैल्पी क्या है, स्पेसिफिक एंथैल्पी है, कितने मास की एंथैल्पी है, 1 केजी की है, बट मास फ्लो रेट कितना है, 0.7 है। तो आपको यहाँ पर 290 को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा किससे, 0.70 से, प्लस यहां पर ये काइनेटिक एनर्जी, इसको भी आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा किससे, 0.70 से। अब kinetic energy, initial kinetic energy कितनी बनेगी, इनिशियल वेलोसिटी है 6 मीटर, तो ये बन जाएगा 6 का square divided by 2 is equal to H two कितना रहेगा, फाइनल काइनेटिक एनर्जी जो रहेगी क्या रहेगी, सॉरी एंथैल्पी कितनी रहेगी, 450, बट इसको आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 0.70 से, प्लस काइनेटिक एनर्जी फाइनली कितनी रहेगी, 2 मीटर पर सेकंड, तो ये रहेगा 0.7 मल्टीप्लाई बाय 2 का square by 2 plus work interaction, यहां से वर्क इंटरेक्शन आ जाएगा। तो इसको आप सॉल्व करोगे तो यहां से आपको वर्क इंटरेक्शन मिल जाएगा। ओके, तो 290 मल्टीप्लाई बाय 0.70, तो 290 मल्टीप्लाई बाय 0.70। देखिए इसको आप इधर लेके आ जाइए, पहले इसको माइनस कर लीजिए, माइनस फोर फिफ्टी इंटू 0.70। देखिए अगर आप देखेंगे तो यहां पर आपको पता होना चाहिए कि कंप्रेसर में जो वर्क इनपुट हम देते हैं वो मेनली एंथैल्पी के चेंज को अगर हम देखें तो वहीं से हमें वर्क इनपुट मिल जाएगा, ठीक है। बट यहाँ पर एंथैल्पी का चेंज आप देखोगे तो 112 आ गया, बट यहाँ पर इसलिए 112 भी ऑप्शन में, फिर आपको काइनेटिक एनर्जी के चेंज को भी आपको कैलकुलेट करना होगा। तो इन दोनों का डिफरेंस तो हमें मिल गया 112, तो इन दोनों का डिफरेंस अगर हम निकालेंगे काइनेटिक एनर्जी चेंज का तो कितना बनेगा, 36 डिवाइडेड बाय 2। अच्छा एक बात ध्यान रखें, ये किलो जूल में है और ये काइनेटिक एनर्जी जो आती है आपकी यहाँ पर जूल में आती है, तो ये चेंज जो रहेगा ये काफी कम रहेगा। तो आप डायरेक्टली एंथैल्पी के डिफरेंस से आप निकाल सकते हो, क्योंकि इन दोनों का डिफरेंस आप लोगे, ये किलो जूल में है और ये जो है क्या है जूल में है, तो इन दोनों का डिफरेंस लोगे ये जूल में वैल्यू बहुत ही कम आएगी, तो 212 प्लस माइनस बहुत ही कम वैल्यू रहेगी। तो आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा, डेफिनेटली 212 किलो वाट ही रहेगा, 212 किलो वाट ही रहेगा, क्योंकि स्पेसिफिक एंथैल्पी की यूनिट देखिए आप, स्पेसिफिक एंथैल्पी की यूनिट जो है क्या है किलो जूल में, और यहाँ पर ये जो काइनेटिक एनर्जी है, एनर्जी जो आएगी किसमें आएगी, जूल में आएगी। अब देखिए इसको भी अगर हम कैलकुलेट करते हैं thirty six by twelve, thirty six by two, तो कितना जाएगा ये 18, 18 को आप मल्टीप्लाई करेंगे किससे, 0.70 से, तो ये कितना बनेगा आपका 12.6 बनेगा। और यहां पर इसको आप कैलकुलेट करेंगे टू टू जा फोर, फोर डिवाइडेड बाय टू कितना हो जाएगा टू, टू इंटू पॉइंट सेवन, तो ये आपका जाएगा 1.4। तो इसको माइनस करेंगे 12.6 को, 12.6 को आप माइनस करेंगे 1.4 से, तो ये क्या, ये क्या बनेगा 11.2, बट ये क्या है जूल है, इसको आप किलो जूल में कन्वर्ट करेंगे, 112 में से आप इसको माइनस करेंगे या ऐड भी करेंगे तो वैल्यू में ज्यादा चेंजेस नहीं देखने को मिलेगा। तो करेक्ट आंसर जो रहेगा क्या रहेगा, ऑप्शन डी रहेगा। तो हमेशा ध्यान रखें कंप्रेसर का अगर क्वेश्चन आता है तो आप डायरेक्टली चेंज इन एंथैल्पी को देखें, चेंज इन एंथैल्पी जो रहेगा वही पावर इनपुट के बराबर रहेगा, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी में चेंज जो है वो नेग्लिजिबल होता है। वेलोसिटी में ऑल्दो यहाँ पर दिया है, वेलोसिटी में चेंज आपको दिया हुआ है, बट ये कैलकुलेशन को आपका बढ़ा देगा और आंसर जो है ले देखिए वही आएगा जो एंथैल्पी के चेंज से आपको आंसर मिल रहा था। तो करेक्ट आंसर जो रहेगा क्या रहेगा, option D will be the correct answer. देख लीजिए यहां पर भी ऐसे ही कैलकुलेट किया है, यहां पर भी काइनेटिक एनर्जी को कंसिडर किया है, बट फाइनली आंसर उतना ही आया जो एंथैल्पी के चेंज से आना था। ओके, तो ये टोटल 20 क्वेश्चंस हमने देखे हैं इस सेशन में। आई होप आपको, अ, सेशन पसंद आया होगा। तो पूरे 20 क्वेश्चंस हमने देखे हैं। तो नेक्स्ट सेशन में हम मिलेंगे इसी तरह से 20 क्वेश्चन और देखेंगे नेक्स्ट सेशन में। चलिए, thank you very much.
तो मिलते हैं हम नेक्स्ट सेशन में। अगर सेशन पसंद आया तो आप इसको जरूर मेंशन करें कमेंट्स बॉक्स के अंदर, और सेशन की पीडीएफ के लिए must join our public Telegram group AEC plus app and YT discussion channel. So thank you very much, मिलते हैं हम नेक्स्ट सेशन में। Good bye.